तो चलो प्यारे बैचो इस वाले सवाल को देखो अगर इस वाले question को तुम देखोगे basically इसमें क्या कहा जा रहा है कि a stone projected from the ground अगर एक ground से मैं एक stone project करता हूँ तो चलो यह ground है यहां से मैं stone अगर एक project करता हूँ तो ऐसे जाएगा और let us its velocity is something like this u kata at angle theta is equal to 30 degree तो इधर वाली करता है it cross a wall 30 second मतलब एक यहां पर वाल है यहां पर कहीं पर भी बना सकते हो तुमारी मर्जी यह वाल है और इस वाल को cross करता है तीन सेकेंड बाद तो यह कहता है कि how far beyond the wall strike मतलब यह वाली डिस्टेंस पूछी जा रहे है this is the x2 माल लेता हूं इसकी calculation हमें करनी है यह हमें निकाल आएक्सटू की value कितनी होगी वाल से दूसरे साइट बॉल कहां गिरेगा तो यह रहा एक्सवन तो एक्सवन प्लस एक्सटू का सम रेंज है और यह बिल्डिंग की हाइट है ठीक न तो यह वाली चाहिए अब और से फेका गया था तो यहां ते तुम देखोगे अगर प्रजेक्टाइल मोशन है तो प्रजेक्टाइल मोशन में हमेशाथ x और y में टाइम सेम रहता है तो यह वाली जो जाएगी यह की वेलू यहां दिया था 50 तो यह आजाएगा 50, 30, 30 की वेलू कितने आजाएगी 50, 30,30, 25,30, this is the ux और y की वेलू इधर जो वेलू आजाएगी वाली की जो वेलू आजाएगी 50,30 30 और 50 sin 30 की जो value है sin 31 by 2 तो तो यह जाएगा 25 meter per second this is the initial velocity in x-axis this is the initial velocity in x और y-axis में निकाल लिया हम सबको पता है time is same time is same for vertical displacement y and x1 y distance उपर जाने में ठीक है और यहां सी इधर आने में time same होता है तो time same होगा तो इसका मतलब यह हुगा कि मैं x1 निकाल सकता हूं x1 is equal to distance is equal to speed multiplied by time t क्योंकि x-axis में x relation क्या होता है 0 होता है तो s is equal to ut लगा दिये तो displacement speed यह speed multiplied by time t तो ux same रहता है और time t ux कितना है 25 root 3 और time लगा है 3 second तो यह जाएगा 75 root 3 meter x1 की value आ गए ठीक है और यहां से यह दिया हुआ है x1 plus x2 का sum already range के बराबर है और range का formula मुझे पहले से याद है 2 u square sin theta cos theta over z यह इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ 2 times ux uy और divided by g ऐसे भी लिख सकता हूँ इसको ठीक है तो अगर मैं यहां से तुम देखो तो यहां से ux और x1 की value मुझे पहले से पता था x1 मैं पहले यहां निकाल लिया हूँ तो x1 की value है 75 root 3 plus x2 और range 2 times यहां से ux ux कितना है 25 root 3 और multiply कर दो e y that is 25 divide कर दो में यहां z की value 10 से तो अगर मैं इसको देखता हूँ तो यह कितना हो जाएगा तो यह जाएगा 75 root 3 plus x2 और यहां से यहां से 50 आ जाएगा 50 multiplied by root 3 और divided by multiplied by 25 और 10 तो यह 0 इस 0 से कट गया और यह 75 पच्चिस यह हां एक सो पचीस आ जाएगा तो पचीस पर एक सो पचीस रूट 3 तो इसका मतले बेग हुआ कि जो x2 की value है जाएगी 125 root 3 minus 75 root 3 ठीक है तो एक सो पचीस रूट 3 यहां से तुम देखोगे तो पचीस इधर हो पचास रूट 3 तो पचास रूट 3 अगर तुम देखोगे तो 50 multiplied by root 3 की value रखोगे तो 1.732 तो यह approximately calculation आ जाएगा 86.6 मीटर ठीक है इस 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 फाइनल काल्कुलेशन दैट इस सी आप्शन सही है